राम राम भाई, बच्चे तो बच्चे, बाप रे बाप। हाँ नमस्कार जी, कैसे हो आप लोग, क्या हाल है? यार ये ठीक नहीं हो रहा, इसको ठीक कर देते हैं ऐसे। हाँ जी, तो अब ठीक है, पता नहीं ठीक है या नहीं है, मेरा सर आ रहा है या नहीं आ रहा, मुझे पता नहीं चल रहा। तो ये है खेल आज का। हम्म, तो वही, कैसे हो, क्या चल रहा है? <laughs> यार अभी तक तो लोगों को, बच्चों को प्रॉब्लम आ रही थी कि उनके पेरेंट्स उनको अलाउ नहीं करते कि Photography करना वेस्ट है और वेस्ट ऑफ टाइम है और ये सारी चीज़ें हो रही थी, लेकिन यहाँ तो बड़ों को भी यही प्रॉब्लम है। आपका दोस्त, आपका यार, आपका हमदम, आपका प्यार, Ashokk Verma. वाकई में, सच्ची में बड़ों को भी ये प्रॉब्लम आती है कि उनके घर वाले, उनकी वाइफ, उनकी फादर, उनकी मदर उनको बोलते हैं कि भाई ये क्या कर रहे हो आप, वेस्ट कर रहे हो अपना टाइम। मैं सुबह सोकर उठा तो मुझे एक भाई का मैसेज आया इंस्टाग्राम पे, इनका नाम है नाइजल जोसेफ इलॉय। मैसेज सुन लो, फिर उसके बाद हम इस चीज़ के ऊपर करेंगे चर्चा। Sir, I work in a school and from a small I wanted to be a wildlife photographer. I know you are all about street photography, but still I get to learn a lot from your videos. Thank you. Sir, the problem that I face is that I am married and I don't know how to handle things. My wife, my mother, they think I am wasting money on camera and lenses. They want me to do 9 to 4 office work and photography is waste for them, for my family. I don't get time to practice and due to all this, I don't get sleep at night. And I always think how to manage things. Whenever I get time, I forget things while photography. I just can't be without my camera. I hope you understand what I mean. Please reply back to me, guide me, advise me what to do, and I will do that. तो इन्होंने मुझ पे दिखाया है इतना विश्वास, ये वीडियो बनाना बहुत ज़रूरी समझा, तो मैं बस उठा और आपके सामने आके बैठ गया हूँ, क्योंकि इन्हें मैंने कोई जवाब नहीं दिया। इन्हें बोला कि मैं इसका जवाब आपको वीडियो के थ्रू दूंगा, वही मैं कर रहा हूँ। तो मैंने इनसे पूछा कि भाई आप कहाँ रहते हो, तो इन्होंने बोला I was in Patna, now I am relocated to Dhanbad, Jharkhand for job. And इनकी जो वाइफ हैं वो गवर्नमेंट जॉब करती हैं, ऐसा भी बताया। तो हमें इस चीज़ को समझना पड़ेगा कि भाई प्रॉब्लम कहाँ है, प्रॉब्लम कहाँ से शुरू हो रही है। तो प्रॉब्लम कहाँ से शुरू हो रही है, इनके घर वालों को लगता है कि ये वेस्ट ऑफ टाइम है, यानी कि आप अपने घर वालों को टाइम नहीं दे रहे हो। आपके पास जितना भी टाइम बचता है आप Photography में लगा देते हो या जो भी काम कर रहे हो आप उसमें लगा देते हो, मतलब आप टाइम वेस्ट कर रहे हो। मतलब टाइम वेस्ट का मतलब उनको टाइम नहीं दे रहे हो। आप अपनी Photography करिए, लेकिन बैलेंस बनाना बहुत ज़रूरी है। बैलेंस नहीं बनाओगे तो सब कुछ उल्टा पुल्टा हो जाएगा। हर चीज़ में बैलेंस बनाना ज़रूरी है।
तो इस माहौल में, इस सिचुएशन में भी मेरा यही सजेशन है कि आप अपने घर वालों को उनका टाइम दीजिए। और जब आप उनको उनका टाइम देंगे, आपको उनके साथ घूमने जाना है, शॉपिंग करने जाना है या उनके साथ बैठना है, चाय पीनी है, वो टाइम दे के जो बाकी टाइम बचता है फिर वो टाइम आप अपने लिए यूज़ करिए। तो आपको उनको खुश रखना है और अपने आप को भी खुश रखना है। आप अगर ज़बरदस्ती Photography करते रहोगे या आप ज़बरदस्ती वो करते रहोगे जो आप करना चाहते हो तो वो खुश नहीं रहेंगे, चा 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 होती रहेगी और ना आपका काम अच्छे से हो पाएगा, ना वो खुश हो पाएंगे और कहीं गाड़ी नहीं पहुंचेगी। उनका टाइम उनको दीजिए और उनको ये समझ में आ जाएगा कि इन्होंने मेरा टाइम मुझको दिया है तो आपको फिर वो आपका टाइम देंगे। हो सके तो उनसे बैठ के आप उनको समझाने की कोशिश करिए कि आप ये चीज़ क्यों कर रहे हो, क्योंकि जैसे आपने बताया कि आप इस Photography को करके आप पैसा नहीं कमाना चाहते, आप सिर्फ आपका ये पैशन है, आपको अच्छा लगता है। तो ये चीज़ उनको समझाना ज़रूरी है, कन्वे करना ज़रूरी है कि आप इस चीज़ से प्यार करते हो, इससे आपको सुकून मिलता है और इसको करने के बाद यू फील गुड एंड वो जो आप गुड फील करते हो वो चीज़ आपको अपनी फैमिली के साथ शेयर करनी पड़ेगी। जो आपको अच्छा लगा वो आपको अपनी फैमिली को भी देना पड़ेगा। आप अगर वो उनको वो दोगे, उनका वो टाइम जो वो मांग रहे हैं वो दोगे, वो खुश रहेंगे और आप भी खुश रहोगे और काम बढ़िया से चलेगा। फोर्स करके कुछ नहीं होगा। दूसरी चीज़ जो लोगों को प्रॉब्लम आती है कि आप पैसे वेस्ट कर रहे हो, क्योंकि उनको लगता है कि इससे क्या रिजल्ट्स आ रहे हैं। तो वो रिजल्ट्स दिखाना बहुत ज़रूरी है। आप उनको रिजल्ट्स दिखाइए। अगर आप Photography करते हो तो आप किसी कंपटीशन में पार्टिसिपेट करो, आप कहीं पर ऐसी जगह पर अपना एग्जीबिशन करने की कोशिश करो कि जहाँ पर आप अपना काम एग्जीबिट करते हो। तो जब आपको वो फेम मिलेगा या आपको पैसे मिलेंगे या आपको वो अवार्ड मिलेगा तो उससे उनको भी फील होगा कि ओ वाओ, आप तो बहुत अच्छा कर रहे हो। और वो जो रिकग्निशन मिलेगा वो उनके लिए भी रिकग्निशन होगा। They will feel proud of you. फिर वो देखो शान से बताएंगे कि ये मेरे हस्बैंड की पिक्चर छपी है न्यूज़पेपर में, ये मेरे हस्बैंड को ये अवार्ड मिला है। तो उनको प्राउड फील कराना है आपको, चाहे वो आप पैसे कमा के प्राउड फील कराओ, चाहे आप कंपटीशन जीत के प्राउड फील कराओ, चाहे आप एग्जीबिशन करके प्राउड फील कराओ, क्योंकि उनकी जो खुशी है वो आपकी खुशी है। उनकी जो सोच है उसको बदलने के लिए आपको अपने आप को चेंज करना पड़ेगा। उनको भी इन्वॉल्व करो अपने साथ, उनको भी बताओ कि आप क्या कर रहे हो, क्यों कर रहे हो। और सिर्फ बताने से नहीं होगा, करके दिखाओ।
रिजल्ट्स दिखाओ। जिस दिन वो रिजल्ट्स देखेंगे सब आपके साथ हो लेंगे। थोड़ा मुश्किल टाइम होता है, लोगों को समझ में नहीं आता है, क्योंकि आप एक अलग लेवल पे चल रहे हो और वो एक अलग लेवल पे चल रहे हैं। आप अपने पर्सपेक्टिव से देख रहे हो कि आपको Photography बहुत अच्छी लगती है, आपको रातों को नींद नहीं आ रही अगर आप Photography नहीं कर रहे हो, तो आप उनकी तरफ से भी तो सोचिए कि उनको क्या फील हो रहा है, कि आप उनको टाइम ही नहीं दे रहे, आप मतलब अपने में खोए हुए हो। तो जब आपने एक ज़िम्मेदारी ली है, आप एक शादीशुदा इंसान हो, आपके माँ-बाप हैं, वो भी आपकी ज़िम्मेदारी है, आपका काम भी आपकी ज़िम्मेदारी है, आपका पैशन भी आपकी ज़िम्मेदारी है। जिसकी जो चीज़ है उसको देनी है। यही हम ह्यूमंस का एक नेचर है। अगर हम ये सारी चीज़ें नहीं करेंगे तो हम जंगली हैं, और अगर हम ये सारी चीज़ें नहीं करेंगे तो फिर हम एक फैमिली में रहने लायक नहीं हैं। सब कुछ छोड़ के फिर चले जाओ, सबको त्याग कर दो। त्यागना नहीं है, इन चीज़ों को समझना है। वो भी खुश होंगे और आप भी खुश होंगे और अच्छे से काम चलेगा। आई होप कि आप समझ गए होंगे कि मैं क्या कहना चाह रहा हूँ। करके देखो, बढ़िया से काम चलेगा, गाड़ी अच्छे से चलेगी, बीवी भी खुश रहेगी, मम्मा भी खुश रहेंगी, पापा भी खुश रहेंगे, सब खुश रहेंगे। और अगर जवाब मिल गया हो तो भाई बताना नीचे कमेंट में, और ये वीडियो शेयर ज़रूर करना और लोगों के साथ, शायद बहुत सारे लोग इस जद्दोजहद से गुजर रहे हों। हम भी गुजरते हैं भाई, हम भी गुजरते हैं। हम इतनी साल से Photography कर रहे हैं, हमारे साथ भी ऐसा पंगा होता है। <laughs> तो ये पंगा सबके साथ होता है। टेंशन मत लो मेरे भाई, सब ठीक होगा। मिलते हैं फिर हम अगले वीडियो में, किसी और सवाल के ऊपर बात करेंगे। आज की कहानी यहीं समाप्त करते हैं, मिलते हैं। Take care, bye bye and ciao. <laughs>